हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल 4exam Power में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास अर्थशास्त्र यानी economics का काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये जो प्रश्न है आपके 2021 फाइनल Board Exam के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, इससे काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। और यह वीडियो इस सीरीज़ का पार्ट वन है। हम इसी तरह से आपके लिए प्रतिदिन वीडियो लाते रहेंगे, इसलिए आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके और ऑल पे सिलेक्ट जरूर कीजिएगा, ठीक है, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत चला जाए। तो चलिए, अ, वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है फ्रेंड्स, मांग के नियम का संबंध है। प्रश्न क्या है, मांग के नियम का संबंध है। तो पहला का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मूल्य और मांग के बीच, ठीक है। पहला का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मूल्य और मांग के बीच। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये स्फीति, ठीक है। प-, दूसरा का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी तीसरा नंबर प्रश्न है, औसत उत्पादन वक्र की आकृति होती है। क्वेश्चन क्या फ्रेंड्स, औसत उत्पादन वक्र की आकृति होती है। तो तीसरा का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उल्टे यू की, ठीक है। इसका सही आंसर है option number B. Question number चार है, किस परिस्थिति में उत्पादन संभावना वक्र दाईं ओर खिसक जाता है। क्वेश्चन क्या है, किस परिस्थिति में उत्पादन संभावना वक्र दाईं ओर खिसक जाता है। इसका सही आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, केवल ए और सी, ठीक है। और चौथा का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार में औसत आगम ए और सीमांत आगम एम आर एवं मूल्य पी के बीच संबंध है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसका जो भी सही आंसर होगा वो आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अब चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन क्या है, कारक लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद को कहते हैं। प्रश्न क्या है फ्रेंड्स, कारक लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद को कहते हैं। ऑप्शन ए है निजी आय, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय आय, ऑप्शन सी है व्यक्तिगत आय और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रीय आय, ठीक है। सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रीय आय कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सकल घरेलू उत्पाद की गणना में सम्मिलित किया जाता है केवल अंतिम वस्तु को, ऑप्शन बी है मध्यवर्त-, अ, मध्यवर्ती वस्तुओं को, ऑप्शन नंबर सी है फ्रेंड्स उपभोग, अ, वस्तुओं को और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो सात का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए अंतिम वस्तुओं को, ठीक है। सेवन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी अंतिम वस्तुओं को। अगला प्रश्न है, यदि पूरक वस्तुओं के मूल्य में कमी आती है तो वस्तु की मांग बढ़ती है, ऑप्शन बी है घटती है, ऑप्शन सी है स्थिर रहती हैं और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो आठ का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए बढ़ती है, ठीक है। आठ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बढ़ती हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से किसे संसाधन भूमि के अंतर्गत नहीं रख सकते हैं? प्रश्न क्या है फ्रेंड्स, इनमें से किसे भूमि के अंतर्गत नहीं रख सकते? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी मशीन, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी मशीन और संसाधन भूमि के अंतर्गत नहीं रख सकते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन है फ्रेंड्स, अंतिम ऋणदाता किसे कहा गया है? तो अंतिम ऋणदाता जो कहा गया है इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी भारतीय रिजर्व बैंक को, ठीक है। अंतिम ऋणदाता किसे कहा गया है? ऑप्शन नंबर डी भारतीय रिजर्व बैंक को। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी आर्थिक क्रियाएं अर्थशास्त्र के अध्ययन सामग्री के अंतर्गत सम्मिलित की जाती हैं? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो ग्यारह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ठीक है। ग्यारह का राइट आंसर है option number option number C A और बी दोनों। अगला प्रश्न है, आर्थिक क्रियाओं के निम्न में से कौन से प्रकार हैं? ऑप्शन ए है उत्पादन, ऑप्शन बी है उपभोग, ऑप्शन सी है विनिमय एवं निवेश और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से सभी। तो बारह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, ठीक है। बारह का कौन सा सही आंसर है? ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो तेरह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, ठीक है। तेरह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, व्यष्टि अर्थशास्त्र की शाखाएं कौन सी हैं? क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स, व्यष्टि अर्थशास्त्र की शाखाएं कौन सी हैं? ऑप्शन ए है वस्तु की कीमत, सॉरी वस्तु कीमत निर्धारण, ऑप्शन बी है फ्रेंड्स साधन कीमत निर्धारण और ऑप्शन नंबर सी है आर्थिक कल्याण और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त सभी। तो चौदह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, ठीक है। चौदह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, उत्पादन के निम्न में से कौन से साधन है? प्रश्न क्या है, उत्पादन के निम्न में से कौन से साधन है? तो पंद्रह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है? क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है? ऑप्शन ए है भूमि, ऑप्शन बी है श्रम, ऑप्शन सी है मुद्रा और ऑप्शन नंबर डी है पूंजी। तो सोलह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी मुद्रा, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी मुद्रा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, उत्पादन संभावना वक्र। ऑप्शन ए है अक्ष की ओर नतोदर होती हैं। ऑप्शन बी है अक्ष की ओर उन्नतोदर होती है। ऑप्शन नंबर सी है अक्ष के समांतर होती हैं और ऑप्शन नंबर डी है अक्ष के लंबवत होती हैं। तो सत्रह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए अक्ष की ओर नतोदर होती हैं। ठीक है, उत्पादन संभावना वक्र अक्ष की ओर नतोदर होती हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अठारह फ्रेंड्स, उस वक्र का नाम बताएं जो आर्थिक समस्या दर्शाता है। प्रश्न क्या है, उस वक्र का नाम बताएं जो आर्थिक समस्या दर्शाता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उत्पादन संभावना वक्र। ठीक है, अठारह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उत्पादन संभावना वक्र। इसका सही आंसर है option number D. Question number उन्नीस है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? प्रश्न क्या है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर ये है उपयोगिता का अर्थ आवश्यकता की संतुष्टि शक्ति है। ऑप्शन बी है उपयोगिता इच्छा की तीव्रता का फलन है। ऑप्शन नंबर सी है व्यक्ति के उपभोग की इच्छा उपयोगिता को जन्म देती है। और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर है उन्नीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, उन्नीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, उपयोगिता की और निम्न में कौन सी विशेषताएं हैं? प्रश्न क्या है फ्रेंड्स, उपयोगिता की निम्न में से कौन सी विशेषताएं हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, उन्नीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो निम्न में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, यानी ये तीनों। अगला प्रश्न है और बीस नंबर क्वेश्चन है, उपयोगिता की निम्न में से कौन सी विशेषता है? प्रश्न क्या है फ्रेंड्स, उपयोगिता के निम्न में कौन सी विशेषता है? तो बीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ठीक है, बीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, यानी ये सभी तीनों ऑप्शंस। तो आज के लिए है फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को आप एक लाख, ठीक है, आप एक लाख ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके और हम इसी तरह से आपके लिए प्रतिदिन वीडियो लाते रहें। ठीक है, आप।